मैं राजंद्र गांधी अपने यूटीब चैनल में आपके स्वागत करता हूँ आज के वीडियो में हम आपके पाठे पुस्तक शेमशी भाग एक के ग्यार्में पाठ के अभ्यास पर चर्चा करने वाले हैं तो आईए शुरू करते हैं पहला प्रश्ण है एक पदेन उत्तरम लिखत एक पद में उत्तर लिखो पहला मानव है कुत्र सुरक्षित यति श्ठती मानव कहां सुरक्षित रहता है उत्तर परियावरन कुक्षव परियावरन की कोख में अगला सुरक्षितम परियावर्णम कुत्र उपलब्यतेस में सुरक्षित परियावर्ण कहां उपलब्ध होता था वने वन में अगला है आर्ष वचनम के मस्ती रिशी मुनियों का वचन क्या है उत्तर धर्मों रक्षती रक्षित है हमारे द्वारा रक्षा किया गया धर्म ही हमारी रक्षा करता है अगला परिया वरन मपी कस्य अंग मिती रिशे प्रतिपाधित वनता है परिया वरन भी हमारे रिशियों के द्वारा प्रतिपाधित किसका अंग है उत्तर धर्मस से धर्म का अगला लोक रक्षा कया संभवती, संसार की रक्षा किस से संभव होती है? उत्तर प्रकृती रक्षया, प्रकृती की रक्षा से. अगला अजात शिशु कुत्र सुरक्षित तिष्ठती अजन्मा बच्चा कहां सुरक्षित रहता है उत्तर मातरी गर्भे माता के गर्भ में अगला प्रकृती के शाम सरक्षनाय यतते प्रकृती किनकी रक्षा के लिए प्रेतन करती है प्राणी नाम प्राणियों की अगला है अधो लिखिता नाम प्रश्णा नाम उत्तरानी संस्कित भाशा लिखत नीचे लिखे प्रश्णों के उत्तर संस्कित भाशा में लिखो पहला प्रश्ण है प्रकृते है प्रमुक्तत्वानी कानी संती प्रकृती के प्रमुक्तत्व कोन से है उत्तर प्रिथिवी जलम तेज़ है वायू आकाश है चै प्रकृते प्रमुक्तत्वानी संती प्रिथिवी जल अगनी वायू और आकाश प्रकृती के प्रमुक्तत्व है अगला है स्वार्थ अंध्य मानवे किम करोती स्वार्थ में अंध्य मानव क्या कर रहा है उत्तर स्वार्थ अंध्य मानवे परियावर्णम नाश्यती स्वार्थ में अंध्य हुआ मनुश्य परियावर्ण का विनाश कर रहा है अगला है परियावर्णे विक्रिते जाते किम भवती परियावर्ण के दूशित होने पर क्या होता है उत्तर परियावर्णे विक्रिते जाते विविधहा रोगहा भीशनम समस्याश्च जायनते परियावर्ण के दूशित होने पर अनेक परकार के रोग और भयंकर समस्याएं उत्पन हो जाती है अगला है अस्माभी परियावर्ण से रक्षा कथम करनिया हमारे द्वारा परियावर्ण की रक्षा किस परकार की जानी चाहिए हमारे द्वारा व्रिक्ष लगाकर जीवों की रक्षा करके कुए और तलाब आद्मिक आदी का निर्माण की रक्षा की जाने चाहिए अगला है लोक रक्षा कथम संभवती संसार की रक्षा कैसे संभव होगी उत्तर प्रकृती रक्षा एव लोक रक्षा संभवती प्रकृती की रक्षा से ही संसार की रक्षा संभव है अगला है परिश्कृतम परियावरनम अस्मभ्यम किम किम ददाती शुद्ध परियावरन हमें क्या क्या देता है उत्तर परिश्कृतम परियावरनम अस्मभ्यम सांसारिक जीवन सुखम सद्विचारम सत्य संकल्पम मांगलिक समगरीचे प्रददाती शुद्ध परियावरन हमें सांसारिक जीवन रूपी सुख, अच्छे विचार, सत्य संकल्प और कल्यान कारी समगरी प्रदान करता है अगला है स्थूल पदानी अधिकृत्य प्रश निर्मानम कुरुत मोटे अक्षरों में लिखे गई पदों को लेकर प्रश निर्मान करो सबसे पहले है वन व्रिक्षाह निर्विवेकम छिद्यंते जंगलों के पेड बिना सोचे समझे काटे जा रहे है तो प्रश्ण बनेगा के निर्विवेकम शिद्यनते कौन बिना सोची समझे काटे जा रहे है वन व्रिक्षा के स्थान पर आजाएगा के वरंत में प्रश्णवा चक्चिन इसी प्रकार व्रिक्ष कर्तनात शुद्ध वायू न प्राप्यते पेड़ों की कटाई से शुद्ध वायू प्राप्त नहीं होती प्रश्ण कस्मात शुद्ध वायू न प्राप्यते किस से शुद्ध वायू प्राप्त नहीं होती अगला है प्रकृति जीवन सुखं प्रद अधाती प्रकृति हमें जीवन रूपी सुख परदान करती है प्रकृती हमें क्या प्रदान करती है? अगला अजात शिशु मातरी गर्भे सुरक्षित रहता है अगला है परियावरन रक्षनम कस से अंगम अस्ती? परियावरन की रक्षा किसका अंग है? अगला है उधार्णम अनुसृत्ते पद रचनाम कुरुत उधार्ण के अनुसार पदों की रचना करो पहले उधार्ण है जले चरंती इती जल में विचरण करने वाले उनको हम क्या कहते हैं जल चरहा या जल चर स्थले चरंती इती स्थल पर विचरण करने वाले स्थल चरहा निशायाम चरंती इती रात्री में विचरण करने वाले निशा चरहा व्योमनी चरंती इती आकाश में विचरंद करने वाले व्योम चरहा गिरव चरंती इती पहाडों पर विचरंद करने वाले गिरी चरहा भूमव चरंती इती भूमी पर विचरंद करने वाले भूत चरहा या भूमी चरहा अगला उधारण है न पेयम इती जो पीने योग्य नहीं है उसे हम क्या कहते हैं अपेयम शिवरकार न व्रिष्टी इती वर्षा नहीं तो पत बनेगा अव्रिष्टी न सुखम सुख नहीं असुखम न भावय इती परियाप्त नहीं अभावय न पूर्ण इती जो पूर्ण नहीं है अपूर्नें। अगला है उधारनम अन्सृत्य पद निर्मानम कुरुत। उधारन के अनुसार पद निर्मान करो। सबसे पहले है वी, उपसर्ग, त्री धातू और कतिन प्रत्ये, इनके संयोग से पद बनेगा विकृतिही। इसी प्रकार प्रवव सर्ग गम धातू और क्तिन प्रते इन तीनों के सयोग से पद बनेगा प्रगति ही। नीज मक्तिन नीति ही। अगला है निर्देशा अनुसारम परिवर्तित। निर्देश की अनुसार परिवर्तन करो। इसे पहला उधारन दिया गया है। स्वार्थ अंधो मानव है अध्य परिया वर्नम नाश्यती। स्वार्थ में अंधा मानव आज परिया वर्न का नाश्यती। यह वाक्य एक वचन में है इसको बहुचन में बदलना है। बहुचन में बदलने के बाद बनेगा स्वार्थ अंधा मानव अध्य परिया वर्नम नाश्यती। स्वार्थ में अंधे मानव आज परिया वर्नम का विनाश्यती। परिया वर्नम नाश्यती। आपके सुविधा के लिए मैंने जिन पदों में परिवरतन किया गया है उनको अंडरलाइन कर दिया है अगला है मानवहा परियावरण कुख्षव सुरक्षिताः भवन्ती मानव परियावरण की कोख में सुरक्षित होते हैं इसको एक वचन में बदलना है तो बनेगा मानव है परियावरन कोक्षव सुरक्षित भवती मानव परियावरन की कोक में सुरक्षित होता है अगला वन व्रिक्षा निर्विवेकम छिद्यनते जंगलों के पेड बिना सोचे समझे काटे जा रहे हैं इसको एक वचन में बदलना है तो बनेगा वन व्रिक्षा है निर्विवेकम छिद्यते जंगल का पेड बिना सोचे समझे काटा जा रहा है अगला है गिरी निर्जरहा निर्मलम जलम प्रयचनती पहाडों से निकलने वाले जरने स्वच जल परदान करते हैं इसको द्वीवचन में बदलना है, तो यह बनेगा गिरी निरज्जरवू Nirmalam जलं परेच्छत है, पहाडों से निकलने वाले झछर्णे स्वच जल परदान करते है, अगला सरित Nirmalam जलं परेच्छती नदी स्वच जल परदान करती है, इसको हमने बहुचर में बदलना है, तो बनेगा सरित है निर्मलम जलम प्रयच्छंती, नदियां स्वच जल प्रदान करती है, अगला है परियावरण रक्षनाय भवंत्य किम करिश्छंती, परियावरण की रक्षा के लिए आप क्या करेंगे, इती विशे पंच वाक्यानी इस विशे में पांच वाक्या लिखो, पहले उधारन दिया गया है, अहम विशाक्तम अवकरम नदीशू ना पातिश्यामी, मैं जहरीले कूडे को नदियों में नहीं डालूँगा, इसके पहला वाक्या है, अहम निर्विवेकम व्रिक्ष छेदनम ना करिश्यामी, मैं बि समय व्रिक्षा रोपनम करिश्यामी, मैं समय समय पर व्रिक्षा रोपन करूँगा, अहम पशू पक्षि नाम आखेटम न करिश्यामी, मैं पशू पक्षियों का शिकार नहीं करूँगा, अहम अवकर कंडोले एव अवकरम पातिश्यामी, मैं कूडे दान में ही कूडा डा अहम तड़ाग आदी नाम निर्मानम करिश्यामी मैं तलाब आदी का निर्मान करूँगा अगला है उधारण मनुसृत्ते उपसरगान प्रिथक कृत्वा लिखत उधारण के अनुसार उपसरगों को अलग करके लिखो जैसे पहला उधारण है सरक्षनाए इस पद में उपस उपसरग हमेशा पद के आगे लगता है आगे है प्रभवती इसमें उपसरग क्या है प्र अगला है उप लभ्यते इसमें उपसरग है उप निवसंती नी सम उपहरंती इसमें दो उपसरग है सम और उप वितरंती इसमें उपसरग है वी प्रचंती प्र उप गता उप प्र प्रति भाती इसमें उपसरग है प्रती अगला है उधारण मनसुत्ते अधो लिखिता नाम समस्त पदा नाम विग्रहम लिखत उधारण के अंसार नीचे लिखे समस्त पदों के विग्रह लिखो पहले उधारण है तेजो वायू तेजय वायू चै अगनी और वायू गिरी न निर्जरा चै, अगला है पत्र पुष्पे, पत्रम पुष्पम चै, पत्र और पुष्प, अगला है लता व्रिक्षव, लता व्रिक्ष है चै, बेल और व्रिक्ष, पशु पक्षी, पशु पक्षी चै, पशु और पक्षी, कीट पतंगव, कीट है पतंगय चै, कीट और पत प्यारे बच्चों इसे के साथ आज का वीडियो समापत होता है धन्यवाद अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वश्य कर लें आप सब का कल्यानु